राधे राधे जी welcome back. कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो देख रहे होंगे आप कि जन्माष्टमी की जो तैयारी है ना, वो शुरू हो गई है एक दिन पहले से ही। यहाँ पे साफ़ सफाई भी चल रही है। एक तरफ हस्बैंड जी लग रहे हैं मंदिर में और मैंने यहाँ पे करा है खाना वाने का पूरा। पपीते आलू की सब्ज़ी बना ली थी, रोटी बना के रख दी है, क्योंकि फिर है ना अन्न वगैरह के हाथ लगेंगे, व्रत का जो है फल वो भोग वगैरह बनाना है, तो इसलिए ना खाने की बन जाता है ना खाना तो थोड़ी टेंशन ख़त्म सी हो जाती है। और ये मेरे पास पाँच किलो की तराजू है, ये आज के दिन ही निकलती है या फिर बीच में निकल जाती है। बेसिक इसका काम जो है वो आज के दिन का ही है, क्योंकि है ना अंदाजे वाले काम मैं करती नहीं हूँ, मुझे होता नहीं है, तो मैं सारा इसी के आ, मतलब मेज़रमेंट से ही करती हूँ। तो यहाँ पे ना मैं जो गोले वाली जो होती है, गोले के बुरादे वाली, वो वाली बना रही हूँ। मावा मैंने कल बना के रख लिया था और उसको फ्रिज में रख दिया था, बस निकाला है आधी आधी किलो, मतलब सवा किलो के करीब मावा हो गया था। तो यहाँ पे आधी किलो ये नाप लिया है, इसकी तो बनाऊँगी मैं बर्फ़ी, यानी कि गोले की लौंज। ये हमारे यहाँ ज़रूर से बनती है, हमारे चार पाँच बनती हैं। तो चार पाँच में जैसे <clears throat> एक तो होती है गोले की लौंज हो गई, पेड़े हो गए, और एक हो गई पोस्त की जो खसखस होती है ना उसकी, और वो जो मखाने गोंद ये वाली होती है ये बनती है, और चौलाई की बनती है, और धना पंजीरी वाला जो होता है ना, धनिया वाला जो होता है, वो हमारे सूखा ऐसे पीस के ना उसके अंदर बूरा और गोले गोला वगैरह मिला के इस तरीके से बनता है। तो यहाँ पर देखिए एक जो ये है ना, ये हो गई है तैयार, और अकेले करना पड़ता है ना, तो ये
है ना गोले का बुरादा वगैरह मैंने सब कुछ डाल दिया था। मीठा तो पहले चाशनी बना ही ली थी और इसको बंद करके ना खूब सारा चलाया है और ये थोड़ा सा है ना अब जमने के लिए तैयार हो गया। मैं इस तरीके से पानी में डाल के ना ये देख लेती हूँ, अगर यहाँ पे ना गोला गोला सा बन गया है तो इसका मतलब अब ये जम जाएगी। ऐसे ही मैं चाशनी देख लेती हूँ, चाशनी भी अगर पानी के अंदर जम गई, मतलब इस तरीके से जमने लगे और गोले गोले से बनने लगे ना, तो वो भी चाशनी हमारी परफेक्ट बनती है। तो यहाँ पर बस एक प्लेट में डाल दिया है, एक प्लेट और जमा के रख दी। और वीडियो पता नहीं जो स्किप हो गई, क्या हुआ कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि देखिए अकेले कढ़ाई उठाना फिर उसको वो करना काफ़ी भारी कढ़ाई है, तो स्टैंड है ना पता नहीं अपने आप से ना कढ़ाई के <laughs> झटका लग के एकदम लुढ़क गया। तो आ, क्या कह सकते हैं, वीडियो भी बंद हो गई थी। तो यहाँ पर है ना फिर या तो मैं मोबाइल ही उठाती या फिर ये <laughs> कढ़ाई पकड़े रहती। तो ऐसा होता है अकेले काम करना, कह लेते हैं कि वीडियो बना लेते हैं हम लोग, पर बहुत मुश्किल होता है बीच में हर चीज़ मैनेज करके चलना है, या फिर कोई सपोर्ट होना किसी का, कोई साथ दे तो बात अलग है। तो यहाँ पे खैर देखिए कोई नहीं, ये तो हो गई है एक। इसके ऊपर से मैं ना फ़िलहाल तो लग रही है अब राम जाने भाई कैसे जमेगी। वैसे तो लग ही रहा है जैसे परफेक्ट जम गई है, क्योंकि चाशनी वगैरह भी पूरी थी, प्रॉपर थी। और मैंने जैसे हर बार जमाती हूँ उसी बार, पर हमेशा ना डर सा लगा रहता है कि जमेगी कि नहीं जमेगी, पर जम जाती है हर बार। एक मन में वो रहता है क्योंकि शुरुआत करो ना तो पता नहीं मुझे तो रहता ही है। तो यहाँ पर एक प्लेट ये जमा दी और वो थोड़ा सा बच रहा था ना तो वो उसमें दूसरी प्लेट में कर दिया। हवा में रखी आई हूँ और इस बीच में साढ़े सात बज के थे, साढ़े सात या पौने आठ का टाइम था। तो खाना जो था ना मैंने सारा जो मतलब मैंने बनाया था, सब्ज़ी थी, रोटी थी, कैसरोल में थी सब्ज़ी गरम गरम में कटोरे में करके, दही थी तो वो मैंने मेज़ पे रख दी थी, यानी कि डाइनिंग टेबल पे बीच बीच में। बस मैं भी खाना खा के आ गई हूँ, फिर हाथ वगैरह सब कुछ धो के और फिर ये दोबारा जो दूसरी है ना वो भी गोले वाली जो होती है, गोंद वाली, वो भी जमा के रख दूँगी। तो यहाँ पर घी में ये सब कुछ जैसे बादाम हुए, किशमिश हुई, गोला कसा हुआ हुआ ये मखाने, गोंद, काफ़ी सारा काम होता है इसे बनाने का, तलने तलाने का। तो पहले यही करके इनको तल के एक तरफ रख दूँगी, फिर इसके बाद जो होगी ना ये वाली भी जमा के रख दूँगी। और जो पेड़े का मावा निकाला था ना मैंने, तो वो मैंने अभी वापस फ्रिज में रख दिया, क्योंकि अब मुझे लग नहीं रहा कि शायद अब बना पाऊँगी रात को। तो ये सोच रही हूँ कि अगले दिन बनाऊँगी, मतलब जिस दिन जन्माष्टमी, मतलब सुबह के टाइम। तो यहाँ पर फ़िलहाल तो मेरी जो गोले की लौंज वाली थी वो जम गई है, और एक ये गोंद वाली जमा लूँगी, और एक पोस्त की होती है वो भी हमारे यहाँ बनती है, पोस्त यानी कि खसखस होती है ना, तो वो वाली, तो वो तो मैंने सबसे पहले ही बना के रख ली थी, वो भी बहुत अच्छी जमी है, तुरंत ही कट गई वो तो, है ना। और ये गोंद वाली जो अब है ये भी बना के रख दूँगी, पेड़े मैं सुबह बनाऊँगी, और चौलाई के लड्डू वो भी बन चुके। और बनता है धनिए की जो होता है ना हमारे यहाँ सूखा धनिया होता है, जैसे साबुत धनिया होता है, उसको पीस के उसके अंदर गोला बूरा और ये मिला के ना इसका मेन भोग यही होता है धनिए वाला, ये भी बना के रख दिया है। और बस पेड़े रह गए वो मैं अगले दिन यानी कि सुबह बनाऊंगी। और सुबह के टाइम में ना बहुत सारा काम रहता है बनाने को, तो ये मैं अगले दिन भी बना लेती हूँ, क्योंकि हमारे कुछ ज़्यादा काम रहता है सुबह के दिन, झूला वगैरह लगाना और छोटे मोटे छोटे मोटे इतने काम हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये जन्माष्टमी का दिन और बस इनका सिंहासन वगैरह सब कुछ अच्छी तरीके से क्लीन करके नए नए बिस्तर इनके लगा दिए हैं। और यहाँ पर देखिए ये जो पीतल के चांदी के जितने भी इनके पात्र थे वो सारे अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ के धो दिए हैं। और बस यहाँ पे इनका हो रहा है अब स्नान, और इनको हम तैयार करेंगे बाबू साबू बनाकर। और आज इनका जन्मदिन है, और वैसे भी है ना जब भी हमारे यहाँ आए थे जन्माष्टमी वाले दिन ही आए थे, तो इनका तो डबल जन्मदिन हम लोग मनाते हैं। तो इनके लिए कुछ कुछ हम लेकर भी आते हैं, वो मैं आपको कल के व्लॉग में दिखाऊंगी क्या क्या लेकर आते हैं या किस तरीके से होता है। तो जी बस यहाँ पर तैयारी भी हो गई है, हस्बैंड जी कर रहे हैं तैयारी उनको ते, मतलब लड्डू गोपाल जी को बाहर झूले में बिठाने की।
और यहाँ केले का पत्ता भी आपने देखा होगा, हमारे यहाँ ना भोग इसी में ही खाते हैं रात को, जो व्रत खोलेंगे बारह बजे तो हम लोग जो भी फलाहार करते हैं वो इसी केले के पत्ते पे ही करते हैं हमेशा से ही। तो बस केले के पत्ते भी आ गए, इनको भी काट के वॉश करके अलग रख देंगे। तो यहाँ पर मैं ले आई हूँ ये कढ़ाई में मैंने थोड़ा गाढ़ा कर लिया था, ये थोड़ा टाइट कर लिया था मावा, तो इसी में मैंने बूरा वगैरह मिला दिया। ठंडा होने के बाद यहाँ पे मैं पेड़े बनाऊँगी। इधर यहाँ देखिए हम लोग है ना इसी जगह पे लगाते हैं झूला, तो यहाँ पर बस जी ये लग गया हमारे छोटू से लड्डू गोपाल जी का झूला।
जी बैठ गए हैं सब आएँगे एक दूसरे के घर झूला देखने के लिए, हम भी जाएँगे। और बस शाम को इनके जो है जन्म उत्सव की तैयारी करनी है, तो मुझे वो भी पूरी थाली वगैरह लगानी है। तो कुछ इस तरीके से एक डेढ़ घंटे की कड़ी मेहनत के बाद फाइनल लुक ये है हमारे लड्डू गोपाल जी का। सीधी मिल रही हूँ आपसे अब मैं शाम को, तो ये लग गई। तो जी बज गए हैं रात के ग्यारह। अब उनका जो मुहूर्त है ना जन्मोत्सव का, तो वो है सवा ग्यारह का। तो यहाँ पर मैं फटाफट से दे दूँगी हस्बैंड जी को प्लेट, यानी कि थाली। इसमें है जल, चरणामृत, ये मिश्री, मक्खन जो मैंने मक्खन निकाल दिया था, बूरा दूध, केसर का दूध जो मैंने भोग बनाया था, तुलसा जी, घी, दही और जल, ये नई शीशी शहद की। तो अब वो बैठ गए हैं पूजा करने के लिए, यानी कि इनका जन्मोत्सव करेंगे। उसके बाद हम लोग आरती करेंगे, फिर हम अपना व्रत खोलेंगे। व्रत का वही बनाए थोड़ा कूटू की पक, सिंघाड़े की आटे की पकौड़ी, रायता, चटनी और केले के पात्र पे हम लोग खाएंगे। तो चलिए मैं देकर आती हूँ हस्बैंड जी को, उसके बाद जन्मोत्सव की बात करेंगे आरती। तो यहाँ पर आरती हो रही है, हो गया है जन्मोत्सव। सभी को जन्माष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं।